Hello students, welcome back to my channel. And आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं pharmaceutical jurisprudence में जितने भी एक्ट एंड रूल्स होते हैं उसके बारे में। एंड इसके थोड़े से क्वेश्चंस देख लेंगे। ये सारे क्वेश्चन जो होंगे सैंपल क्वेश्चंस होंगे एंड इसके ऊपर मैं और भी क्वेश्चंस तैयार कर रही हूँ, तो वो आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। सो, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना होगा ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए एंड बेल आइकन पे क्लिक जरूर कर देना बच्चों। अगर आप बेल आइकन क्लिक कर देते हो तो जितनी भी वीडियो की नोटिफिकेशन है वो सारी आपको मिलती रहेगी। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो एक्ट एंड रूल जो टॉपिक है आपके सारे एग्जाम्स में पूछा जाता है। जितने भी हमारे फार्मेसी से रिलेटेड एग्जाम होते हैं सब में, like GPAT, pharmacist exam and drug inspector exams. यहाँ मैंने सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है, आप देख सकते हो। इन सारे ही एग्जाम्स में ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड pharmaceutical jurisprudence एक ऐसा टॉपिक है जो कि आप बहुत ही जल्दी ख़त्म कर सकते हो। इसके ऊपर मैंने और भी वीडियोस बना रखी है एंड आपको अभी फ्रेश वीडियोस मिलती रहेंगी because BPSC drug inspector का एग्जाम आ चुका है, तो उसके लिए मैं वीडियोस बना रही हूँ। ऐसी ही वीडियोस आने वाली है चैनल पर, तो आप बने रहो बच्चों। तो आज की वीडियो में हम एक्ट एंड रूल्स के बारे में डिस्कस करेंगे एंड इसके कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है उसमें हम शेड्यूल्स एंड उसके क्वेश्चंस देखेंगे और कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स होते हैं उनके ऊपर क्वेश्चंस देखेंगे एंड बाकी जो आप टॉपिक्स देख रहे हो इनके ऊपर क्वेश्चंस देखेंगे। सो, अगर आप इन सारी चीज़ों के क्वेश्चंस कर लेते हो ना तो आपका एक भी नंबर माइनस नहीं हो सकता। तो यहाँ हम देखेंगे pharmaceutical act and rules and मैं आपको बताती रहूंगी कि क्वेश्चंस कैसे आते हैं। तो यहाँ मैंने आपकी सिर्फ वही एक्ट डाले हैं जो आपके पेपर में पूछे जाते हैं, बाकी बहुत सारे एक्ट होते हैं, सारे तो नहीं पूछे जाते, जो इंपॉर्टेंट होंगे मैं आपको वही बताऊंगी और अगर कुछ रह जाता है तो आपको नेक्स्ट स्लाइड में वो कवर कर दूंगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं पेटेंट एक्ट। पेटेंट एक्ट आपका 1970 में आया था। नेक्स्ट है आपका फार्मेसी एक्ट। इसमें ईयर के साथ साथ आपका डेट और मंथ भी पूछ लेते हैं बच्चों, तो ये 1948 में आया था फोर्थ ऑफ मार्च में। नेक्स्ट है आपका पॉइजन एक्ट, ये आया था आपका 1919 में। नेक्स्ट है आपका prevention of cruelty to animal act, ये आया था 1960। इसमें आपके ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि prevention of cruelty to animal act कौन से ईयर में आया था। अगर डेट पूछी जाएगी तो आपको डेट मेंशन करनी है, मंथ पूछा जाएगा तो मंथ मेंशन करना है, पर मोस्टली आपका ईयर ही पूछा जाता है। नेक्स्ट है आपका इंसेक्टिसाइड एक्ट, ये आया था 1968 में। नेक्स्ट है आपका ड्रग बिल एक्ट, ये आया था 1930 में। और नेक्स्ट है आपका the import of drug bill act 1931। दोनों ही चीजें अलग है तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना। इसमें ड्रग बिल एक्ट के बारे में पूछा जा रहा है और इसमें द इम्पोर्ट ऑफ, कब इंपोर्ट हुआ था ड्रग बिल एक्ट वो पूछा जा रहा है। तो दोनों क्वेश्चन में बहुत ज्यादा ही डिफरेंस है। या तो क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा ड्रग बिल एक्ट कब आया था, या पूछा जाएगा इसको इंपोर्ट कब किया गया था, तो वो आपको आंसर देना है 1931। सो अब देख लेते हैं कुछ और एक्ट। सो यहाँ पर है आपका प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन, तो ये आया था 1954 में।
देन है आपका drug and magic remedies act, ये आया था 1954 में और इसके जो रूल्स आए थे वो थे 1955 में। या तो बच्चों आपसे पूछा जाएगा कि जो drug and magic remedies rules जो है कब आए थे, या फिर पूछा जाएगा एक्ट कब आए थे। अगर रूल पूछा जाएगा तो आपको 1955 करना है, अदरवाइज एक्ट पूछा जाएगा तो 1954। और आपके जो ईयर्स है वो भी काफ़ी काफ़ी सेम भी है, तो बच्चों आप ध्यान से इस चीज़ को देख लेना कि आप कौन से ईयर किस चीज़ के लिए याद कर रहे हो। जैसे प्रिवेंशन ऑफ फूड एडल्ट्रेशन आप शॉर्ट फॉर्म की तरह ही याद कर सकते हो, जैसे भी आपको याद करना है आप वैसे याद कर सकते हो। इसके ऊपर ट्रिक्स भी हैं, अगर आपको नहीं समझ आ रहा, नहीं याद कर पाते तो कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं आपको ट्रिक से याद करा दूंगी। देन आ गया आपका मिनिमम वेजेस एक्ट, ये था 1948। अब बच्चों देखो 1948 में ही आपका फार्मेसी एक्ट आया था एंड मिनिमम वेजेस एक्ट भी आपका 1948 में आया था। देन है आपका MTP act. MTP मतलब medical termination of pregnancy act, तो 1970 में इसका एक्ट आया था, जो रूल्स आए थे वो थे 1975 में। देन आ गया major amendment in DNC act. DNC act means drug and cosmetic act के अंदर कुछ मेजर अमेंडमेंट्स आए थे, तो वो कौन से ईयर में आए थे? द राइट आंसर इज 1982 में मेजर अमेंडमेंट्स आए थे, जिसमें कुछ चेंजेस हुए थे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में। तो यहाँ पूछा जा रहा है जो इंट्रोडक्शन हुआ था शेड्यूल एम और वाई का in DNC act means drug and cosmetic act में आपको जो एम और वाई शेड्यूल डाला गया था वो कौन से ईयर में इंट्रोड्यूस किया गया था? सो राइट आंसर इज 1988। शेड्यूल्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, तो बच्चों आप वो देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में जाके सारी ही वीडियो जूरिस्प्रूडेंस से रिलेटेड मिल जाएगी। नेक्स्ट है आपका न्यू ड्रग पॉलिसी एक्ट, तो इसका राइट आंसर है 1994। नेक्स्ट है आपका medicinal and toilet preparation act, तो ये आया था आपका 1955। सो इस स्लाइड में से जो जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता देती हूँ। एक तो एमटीपी पूछा जाता है, medical termination of pregnancy act, then पूछा जाता है drug and magic remedies, new drug policy पूछी जाती है, एंड ये आई थिंक, आई थिंक ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, तो मुझे नहीं लगता है मैं इसमें स्टार बनाऊँ या नहीं बनाऊँ। छोटे छोटी चीज़ें आप इसको याद कर लो, सारे ही याद कर लो तो अच्छा रहेगा। सो बच्चों एक एक्ट रह गया है डीपीसीओ एक्ट, मैं यहाँ लिख देती हूँ डीपीसीओ एक्ट, ये आया था आपका 1995 में। अगर कोई भी एक्ट रह गए हैं बच्चों तो मैं बता रही हूँ आपको, नेक्स्ट वीडियो में आपको सारे मिल जाएंगे, बिकॉज जो नेक्स्ट वीडियो होने वाली है वो टोटली MCQ बेस्ड होने वाली है, इसी से रिलेटेड। सो, अब हम कुछ देख लेते हैं मिसलेनियस एक्ट। एक एक्ट आता है जितने भी हमारे ड्रग्स वगैरह होती है उनसे रिलेटेड, और एक एक्ट आता है आपकी जो बुक्स वगैरह होती हैं या फॉर्मुलरीज होती हैं फार्मेसी में उससे रिलेटेड। ठीक है, तो यहाँ हम देखते हैं फार्माकोपिया एडिशन। फार्माकोपिया की बहुत सारी एडिशन है, तो इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाइक फिफ्थ जो फार्माकोपिया एडिशन है वो कब आई थी, या फिर थर्ड पूछ लिया जाएगा। सो टोटल अभी 8 के बारे में यहाँ बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट जो आपकी फार्माकोपिया आई थी वो है 1955, सेकेंड आई थी 1966, थर्ड आई थी आपकी 1985, फोर्थ आई थी आपकी 1996, फिफ्थ आई थी 2007 में, सिक्स्थ आई थी 2010 में, सेवेंथ आई थी 2014 में एंड एट्थ आई थी 2018 में। ये आप फोर फोर करके याद कर लेना बच्चों, first second third fourth then fifth six seventh eighth. ठीक है, अब और एक्ट्स देख लेते हैं। सो, अब हम देख लेते हैं नेशनल फॉर्मुलरी ऑफ इंडिया, इसके ऊपर क्या क्वेश्चन पूछ सकता है बच्चों। या तो पूछ लिया जाएगा जो second national formulary of India है वो कौन से ईयर को आया था, ठीक है, या फर्स्ट पूछ लेंगे या सेकंड या थर्ड। तो फर्स्ट आया था आपका 1960 में, सेकंड आया था 1966 में, थर्ड आया था 1979 में। सो, बच्चों यहाँ मैंने टोटल 10 MCQ आपको दिखाए हैं, ये सारे सैंपल हैं, इसी टाइप के आपके MCQs आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, जो ओपियम होता है has been under legislative control. जो ओपियम का जो लेजिस्लेटिव कंट्रोल है, देखो बच्चों जो ओपियम ड्रग होती है उसको ऐसे ही आप नहीं यूज कर सकते, इसका एक कंट्रोल सिस्टम होता है जो कि गवर्नमेंट के पास होता है। तो इसमें वही पूछा गया है कि अंडर लेजिस्लेटिव कंट्रोल सिंस, मतलब कब से, तो 1857 से जो है ओपियम का लेजिस्लेटिव कंट्रोल है गवर्नमेंट के पास। नेक्स्ट देख लेते हैं question, dangerous drug act and rules related to the year. जो डेंजरस एक्ट और रूल है ये कौन से ईयर को रिलेट करता है, तो अभी मैंने आपको पीछे बताया है 1930। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जो मेजर अमेंडमेंट्स हुए थे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में वो कब हुए थे, कौन से ईयर में हुए थे, तो राइट आंसर है 1982। फोर्थ है आपका, जो narcotic drugs and psychotropic substances होते हैं, ये जो पर्पस होता है इसका वो कब बताया गया था, कौन से ईयर में बताया गया था और इसको कब लागू किया गया था, तो इसका राइट आंसर है फोर्टीन ऑफ नवंबर 1985। तो बच्चों देखो यहाँ पे ऑप्शन में ईयर भी दिया है, डेट भी दी है और मंथ भी दिया है। ज़रूरी नहीं कि आपका ये दिया हुआ हो, आपका सिर्फ ईयर भी पूछा जा सकता है या डायरेक्ट आपको डेट और मंथ भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आपको ओवरऑल ही पूरा ही याद करना है। So medicinal and toilet preparation act 1955 is effectively implanted throughout India from, तो medicinal and toilet preparation act जो है आपका 1955 उसे कब इम्प्लांट किया गया था थ्रू आउट इंडिया, सो इसका राइट आंसर है 1957 में, फिफ्थ ऑफ जून में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the pharmacy bill was introduced by government of India. जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने कब फार्मेसी बिल को इंट्रोड्यूस किया था, सो इसका राइट आंसर है 1940 में फार्मेसी बिल को इंट्रोड्यूस किया गया था by government of India. Next है आपका DPCO 1995 consist bulk drug. जो drug and price control order act है आपका 1955 वो कंसिस्ट करता है बल्क ड्रग को, तो कितनी बल्क ड्रग है इसमें वो पूछा गया है। So the right answer is 74 drug है जो कि कंसिस्ट करती है किसमें, डीपीसीओ एक्ट में।
सो, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में लेटेस्ट Amendment पूछा गया है जो ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर में आया था, तो कौन से ईयर में हुआ था। सो, बच्चों जो क्वेश्चन नंबर 8 है इसका आंसर आपको देना है, आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9, drug and cosmetic act 1940 was last amended in the year. So देखो इसमें भी सेम चीज़ पूछी जा रही है, इसमें पूछा जा रहा है जो लास्ट Amendment हुआ था ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 में वो कौन से ईयर में हुआ था। सो 2008 में लास्ट Amendment हुआ था डीएनसी एक्ट का, ठीक है। तो Amendment के ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों। नेक्स्ट है question number 10, the prevention of cruelty to animal was enacted in. जो prevention of cruelty to animal act है वो कब आया था, तो इसको मैंने अभी पीछे ही आपको बताया, तो इसका राइट आंसर है 1960। तो बच्चों मैंने टोटल आपको 10 MCQ करवा दिए हैं एंड 8th क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। अब इस वीडियो को यहीं एंड कर देते हैं और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा एंड बेल आइकन पे क्लिक कर देना होगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो अब मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चंस के साथ।